Hello welcome back to the new reaction video. और अभी जिस वीडियो के ऊपर हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं उस वीडियो का टाइटल है
10 trillion economy, how tourism sector make India economy superpower by 2030।
अच्छा, फ्यूचर ऑफ इंडिया। अच्छा, ये टेन ट्रिलियन की economy, ten trillion dollars economy make in India के थ्रू जो मेक इन इंडिया इनका एक uh, मतलब एक प्रोग्राम है जिसके अंदर ये हर सेक्टर में ना uh, उसको मतलब टूरिज़्म के लिए भी, हाँ हाँ, तो अभी टूरिज़्म के ऊपर ये कैसे है, मतलब टेन ट्रिलियन इकॉनमी।
हाँ हाँ टूरिज्म के लिए अ, वो डेवलप करते हैं। हम्म और उनकी वजह से इनकी इकोनॉमी अच्छी होती है ना, टूरिज्म की।
हम्म टूरिज्म तो वैसे भी इंडिया में बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इंडिया सेफ कंट्रीज़ के अंदर आ रहा है आहिस्ता आहिस्ता।
हम्म बहुत ज्यादा आ रहा है क्योंकि इंडिया ने हाँ बहुत डेवलपमेंट की है अपनी कंट्री में।
तो लेट्स गो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि कैसे टेन ट्रिलियन की इकॉनमी हो रही है और या होगी ट्वेंटी थर्टी तक।
हम्म
तो लेट्स गो स्टार्ट करते हैं। इस रील वीडियो का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हम दोनों के Instagrams का भी आप लोग वहाँ पर फॉलो भी कर लें और वहाँ पर हमें वीडियोस भी सजेस्ट कर सकते हैं।
हाँ और
तो लेट्स गो स्टार्ट.
हाँ
घूमना फिरना किसे पसंद नहीं है। बचपन में जब समर वेकेशन होता था तो सभी बच्चे अपने नानी के घर जरूर से जाते थे। वहीं बड़े होने के बाद जिसको
Right,
हाँ मुझे बहुत अभी भी शौक है घूमने फिरने का।
जितना फ्री टाइम मिलता है वो उस टाइम में कोई ना कोई टूर प्लान कर लेता है। पर क्या आपको पता है कि आपके घूमने फिरने
तो तुम्हें घुमा देते हैं यहीं पे, इतने चक्कर देंगे ना, लेकिन ये वाले घूमने फिरने पे
<laughs> नहीं नहीं वो वाला नहीं घूमना मुझे।
से कितने देशों की इकॉनमी चलती है?
बात हो रही।
आज के समय टूरिज्म इंडस्ट्री किसी भी देश की ग्रोथ के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल
यार अगर देखा जाए तो बाकी कंट्रीज़ का तो नहीं, नहीं पता, यूनाइटेड अरब अमारात में दुबई की मोस्टली जो इकोनॉमी अभी सही चल रही है ना, वो टूरिज्म पे ही चल रही है।
हम्म, हाँ वो टूरिज्म की वजह से चल रही है, ये ये बात तो है।
करती है। पिछले 20 सालों में टूरिज्म इंडस्ट्री में बहुत फास्ट ग्रोथ देखने को मिली है, जिसके चलते आज के समय ग्लोबल टूरिज्म इंडस्ट्री की मार्केट साइज 10 ट्रिलियन डॉलर की हो गई है।
हम्म
जी हाँ, 10 ट्रिलियन
हम्म
ओ,
डॉलर। आज के समय सबसे ज्यादा इंटरनेशनल टूरिस्ट France,
मतलब पूरी दुनिया में।
हाँ
Spain, USA, Italy, Turkey जैसे यूरोपियन और वेस्टर्न कंट्रीज में जाते हैं, जिसके चलते ये देश टूरिज्म से बहुत सारा पैसा कमाते हैं। आज के समय कई देशों की इकॉनमी तो टूरिज्म इंडस्ट्री पे ही निर्भर होती है और ये चीज हमें पेंडेमिक के दौरान समझ में आई, जब ग्लोबल लॉकडाउन हुआ था, उससे टूरिज्म इंडस्ट्री बंद हो गई थी, जिसके चलते कई देशों की इकॉनमी कोलैप्स हो गई थी।
राइट।
भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका में भी यही देखने को मिला था।
हम्म
तो आज के समय टूरिज्म इंडस्ट्री देश की अर्थव्यवस्था में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है।
हाँ,
इसके अलावा टूरिज्म इंडस्ट्री सिर्फ देश की इकॉनमी ग्रोथ में हेल्प नहीं करती है, देश के ग्लोबल इन्फ्लुएंस को वर्ल्ड वाइड फैलाने में भी बहुत हेल्प करती है।
हम्म
आज के समय टूरिज्म किसी भी देश की सॉफ्ट पावर को बढ़ाने में बहुत हेल्प करता है।
ये तुर्की है।
हाँ
जैसे कि आज के समय के पॉप, कोरियन ड्रामा बहुत फेमस हो रहे हैं, जिसके चलते साउथ कोरिया का टूरिज्म इंक्रीज हो रहा है।
हम्म
इसके अलावा टूरिज्म से देश की प्रॉपर इमेज क्रिएट होती है कि
अब ये पिछले वाला जो सीन था ना, उसमें वो तुर्की की जो जगह है उस जगह को लोग बहुत ज़्यादा जाते हैं एक्सप्लोर करने।
हम्म
वो देश कल्चर वाइज कितना डायनामिक है या मॉन्यूमेंट वाइज कितना अच्छा है।
हाँ।
इसके अलावा आज के समय अगर कोई फेमस व्लॉगर किसी कंट्री में विजिट करता है और उसकी ओवरऑल जर्नी बहुत अच्छी होती है तो वो सोशल मीडिया में उस देश को प्रमोट करता है, जिसके चलते उस देश का टूरिज्म भी बढ़ता है और देश की इकॉनमी को भी फायदा पहुंचता है।
सब जगह अच्छी है ना। हम्म
भारत के टूरिज्म की बात करें तो भारत एक ऐसा देश है जिसका इतिहास हजारों साल पुराना है। भारत की विविधता और प्राकृतिक सुंदरता को देखने के लिए दुनिया भर के लोग भारत आते हैं। भारत के हर कोने में सुंदरता छुपी हुई है।
ये तो राइट है।
भारत के पास डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स हैं, फूड है, फेस्टिवल है,
मेरा
अभी रिसेंटली पाकिस्तानी एक व्लॉगर है अबरार, अ, बहुत सारे इंडियंस को पता भी होगा।
हम्म।
तो वो एक महीना इंडिया रह के आया। उस बंदे ने बोला अगर मैं सुबह एक शहर से निकलता था या एक स्टेट से निकलता था ना, तो कहता है कि लोगों का ड्रेसअप डिफरेंट होता था, थोड़ा सा मैं आगे जाता था लोगों का बिल्कुल ड्रेसिंग चेंज, कल्चर चेंज, मतलब आप लोगों को हर किस्म का वहाँ पर कल्चर देखने को मिलता है, अलग अलग खाने देखने को मिलते हैं।
हाँ। वहाँ पे और हाँ।
और वो वाहिद बंदा है, कहता है मुझे आना पड़ा, नहीं तो मेरा आने का दिल नहीं था।
<laughs> मुझे भी मौका मिला तो मैं भी चाहूँ।
हम्म।
स्केप है, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स है, सब कुछ है। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक भारत का हर राज्य किसी न किसी चीज के लिए फेमस है और
हम्म।
राइट।
इन्हीं चीजों को देखने के लिए हर साल करोड़ों विदेशी टूरिस्ट भारत आते हैं, जिससे भारत का Tourism Sector बढ़ता है, साथ में भारत की अर्थव्यवस्था को भी फायदा पहुंचता है। और पिछले कुछ सालों में ये देखने को मिला है कि भारत का Tourism Sector बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है।
हम्म।
भारत के टूरिज्म को बढ़ाने के लिए भारत सरकार भी बहुत मेहनत कर रही है।
हम्म।
योगा, आयुर्वेदा, इंडियन कल्चर को हर इंटरनेशनल फोरम में प्रमोट कर रही है। जैसे कि इस बार के जी ट्वेंटी का मेन थीम वसुधैव कुटुंबकम है।
हाँ।
इसके अलावा इंडिया को एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन हब बनाने के लिए भारत सरकार Tourism Sector में इन्वेस्ट भी बहुत कर रही है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका चार्जिंग पॉइंट हिंदी में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Tourism Sector के बारे में, टूरिज्म के जीडीपी में कंट्रीब्यूशन के बारे में और भारत सरकार देश के टूरिज्म को बढ़ाने के लिए क्या-क्या स्टेप ले रही है, इसके अलावा और भी बहुत कुछ।
Economy super power. हम्म।
तो जानने के लिए जुड़े रहिए आप इस वीडियो के साथ। दोस्तों मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाता हूं, तो अगर आपको इंफॉर्मेशनल वीडियो देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे मुझे बहुत सपोर्ट मिलेगा। देखो जैसे जैसे भारत में लोगों की इनकम बढ़ रही है, बहुत से लोग भारत के साथ साथ विदेश भी घूमने जा रहे हैं, पर अक्सर हमें ये देखने को मिला है कि ट्रैवल करते वक्त काफी बार कई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जैसे कि luggage loss, sickness, passport loss. तो इन प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए ट्रैवल इंश्योरेंस आपकी मदद करता है और कई देशों में तो अब ट्रैवल करने के लिए ट्रैवल इंश्योरेंस मैंडेटरी भी है।
हम्म।
भारत के टूरिज्म इंडस्ट्री की बात करें तो इंडिया की जीडीपी में टूरिज्म इंडस्ट्री का शेयर सेवन परसेंट है और एम्प्लॉयमेंट में एट परसेंट है। भारत के टूरिज्म इंडस्ट्री में चालीस मिलियन लोग एम्प्लॉयड हैं।
जीडीपी में।
साल दो हज़ार चौदह के बाद से हमें यह देखने को मिला कि भारत का टूरिज्म इंडस्ट्री बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है।
हम्म।
जहां दो हज़ार चौदह में भारत की जीडीपी में टूरिज्म इंडस्ट्री का कंट्रीब्यूशन एक सौ पचासी बिलियन डॉलर था, दो हज़ार अठारह में यह बढ़ के दो सौ सैंतालीस बिलियन डॉलर तक पहुंच गया था। जहां दो हज़ार चौदह में भारत में सात पॉइंट छह मिलियन फॉरेन टूरिस्ट आए थे, वहीं दो हज़ार उन्नीस में लगभग ग्यारह मिलियन फॉरेन टूरिस्ट आए थे।
हम्म अच्छा फिर वो, हाँ उसके बाद तो
पर पेंडेमिक के चलते 2020 से 2022 तक ग्लोबल टूरिज्म इंडस्ट्री इफेक्ट हुई थी, जिसके चलते भारत का Tourism Sector भी इफेक्ट हुआ था।
ओ
पर 2022 से भारत की टूरिज्म इंडस्ट्री वापस से रिवाइव होना शुरू हो गई है।
हम्म।
2022 में भारत में 6.2 मिलियन फॉरेन टूरिस्ट आए थे, जो 2019 के मुकाबले तो कम थे, पर 2023 में भारत में फॉरेन टूरिस्ट में 106 परसेंट का राइज देखने को मिला है। उम्मीद लगाई जा रही है कि 2023 में भारत में 13 मिलियन फॉरेन टूरिस्ट आएंगे, क्योंकि इस साल भारत जी ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है, जिससे भारत का Tourism Sector बहुत बूस्ट होगा।
ओ हाँ, जी ट्वेंटी भी होस्ट कर रहा है ना।
इसके अलावा पेंडेमिक के चलते टूरिज्म इंडस्ट्री का कंट्रीब्यूशन भारत की जीडीपी में कम हुआ था, वो अब वापस से बढ़ने लगा है। इसके अलावा भारत की रैंकिंग भी travel and tourism competitive index में बेटर हो जाएगी। इस समय भारत की rank travel and tourism competitiveness index 2021 के अनुसार 140 कंट्रीज में से 54 है। पेंडेमिक से पहले इंडिया की रैंक 34 थी, पर इस समय भारत की जो 54 वाली रैंक है वो 2021 के अनुसार पे है। 2023 में जब रैंकिंग वापस से अपडेट होगी तो भारत की रैंक भी कम हो जाएगी।
हाँ, बहुत कम आ जाएगी।
ऐसा इसलिए क्योंकि इस साल भारत जी ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है। इसके अलावा देखा जाए तो Tourism Sector से इंडिया के फॉरेन रिजर्व को भी बहुत फायदा पहुंचता है। भारत के पास फॉरेन करेंसी आती है, जिससे भारत का फॉरेन रिजर्व बढ़ता है। जहां 1997 में भारत ने टूरिज्म से 2.8 बिलियन डॉलर का फॉरेन रिजर्व अर्न किया था, वहीं 2017 में यह बढ़ के 27 बिलियन डॉलर पहुंच गया था और उम्मीद लगाई जा रही है कि 2023 में यह 30 बिलियन डॉलर को क्रॉस कर जाएगा।
ओ
इसके अलावा भारत के टूरिज्म इंडस्ट्री को जितना फायदा फॉरेन टूरिस्ट से होता है, उससे कहीं ज्यादा फायदा डोमेस्टिक टूरिस्ट यानी कि उन इंडियन टूरिस्ट से होता है जो भारत में ही घूमते हैं।
नाइस यार।
2022 में डोमेस्टिक टूरिस्ट ने इंडिया में 12.3 लाख करोड़ रुपीस खर्च किए थे, वहीं इंटरनेशनल टूरिस्ट ने सिर्फ 1.6 लाख करोड़ रुपीस खर्च किए थे।
हम्म।
इस साल 2023 में उम्मीद लगाई जा रही है कि डोमेस्टिक टूरिस्ट इंडिया में 12.6 लाख करोड़ रुपीस खर्च करेंगे और इंटरनेशनल टूरिस्ट 2 लाख करोड़ रुपए खर्च करेंगे।
12.6 ट्रिलियन रुपीस।
और नेक्स्ट 10 ईयर्स में इंडिया में डोमेस्टिक टूरिस्ट 28.7 लाख करोड़ रुपीस खर्च करेंगे, वहीं
हम्म।
हम्म।
इंटरनेशनल टूरिस्ट 4.1 लाख करोड़ रुपीस खर्च करेंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि डोमेस्टिक टूरिस्ट इतना पैसा कैसे खर्च करेंगे, तो देखो भारत की पर कैपिटा हर साल बढ़ रही है, भारत में
हम्म। हाँ।
हाँ।
मिडिल क्लास बढ़ रहा है, लोगों की इनकम बढ़ रही है, जिससे लोगों की स्पेंडिंग पावर बढ़ रही है और इससे भारत में डोमेस्टिक टूरिस्ट के नंबर भी बढ़ रहे हैं, जो अपनी ट्रैवलिंग के दौरान अच्छा खासा पैसा खर्च करते हैं। इसके अलावा फ्यूचर में भारत के टूरिज्म इंडस्ट्री की ग्रोथ में टेम्पल टूरिज्म भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है।
हाँ, टेम्पल्स वगैरह।
ऐसा इसलिए क्योंकि भारत के टूरिज्म में 60
क्योंकि इंडिया की टूरिज्म के अंदर मेन जो चीज़ें हैं वो टेम्पल्स हैं, जो कि पूरी दुनिया में आपको कम देखने को मिलते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
मतलब चाइना में हैं, कुछ और कंट्रीज़ हैं जहाँ पर आप लोगों को थोड़े बहुत टेम्पल्स मिलते हैं, बट टेम्पल्स वगैरह हैं ही मोस्टली इंडिया में ही हैं।
हम्म। हाँ, जाहिर है वो तो इंडिया में ही होंगे ना।
तो वही लोग ज़्यादा देखने
हाँ, देख,
share religious and spiritual tourism
आते हैं।
मैं अपनी बात बताऊं तो मुझे खुद बड़ा शौक है ये टेम्पल देख रियल्स में देखने का, कैसे वो अ, पूजा।
टेम्पल्स वगैरह देखने का। pakistan में भी हैं काफ़ी सारे, लेकिन उनकी हालत बहुत अच्छी नहीं है।
लेकिन
बट अगर ये, ये उनको अगर प्रॉपर तरीके से जिस तरीके से अ, हिंदू कल्चर्स के लोग छोड़ के गए थे ना, तो उसी तरीके से रखते उनको मेंटेन करके तो बहुत अच्छे होते।
हम्म। हाँ वैसे। हाँ।
है। भारत में बड़ी मात्रा में लोग रिलीजियस एंड स्पिरिचुअल टूर करते हैं।
हाँ।
According to ministry of tourism 2022 के अनुसार 14.33 करोड़ इंडियन टूरिस्ट और 64 लाख फॉरेन टूरिस्ट भारत में रिलीजियस प्लेसेस में घूमने आए थे, जिससे रिलीजियस टूरिज्म से 2022 में 1.34 लाख करोड़ रुपीस की अर्निंग हुई थी। भारत में स्पिरिचुअल टूरिज्म बहुत तेजी से बढ़ रहा है।
हम्म।
2023 में अनुमान लगाया गया है कि 70 percent Indian travellers spiritual tour करेंगे। भारत में टेम्पल टूरिज्म को बूस्ट करने के लिए भारत सरकार बहुत काम कर रही है, जैसे कि भारत के कुछ स्टेट जैसे कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, तमिलनाडु, उड़ीसा, गुजरात, पंजाब, झारखंड, मध्य प्रदेश में बहुत सारे पुराने और फेमस रिलीजियस टेम्पल हैं, तो इन जगह पे इंफ्रास्ट्रक्चर को बेटर कर रही है। जैसे कि पहले वाराणसी में पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर के चलते काशी विश्वनाथ के दर्शन के लिए सिर्फ साल भर में 80 लाख लोग आते थे, पर जब से काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बना है साल भर में 7 करोड़ लोग दर्शन के लिए आ रहे हैं। इसी तरह पहले केदारनाथ में हर साल सिर्फ 4 से 5 लाख लोग ही दर्शन करने के लिए जाते थे, पर जब से केदार घाटी की रिकंस्ट्रक्शन हुई है तब से अब एक साल में 15 लाख डिवोटीज केदारनाथ जाते हैं।
ओ किधर अस्सी लाख और
इसी तरह अयोध्या में राम मंदिर के साथ साथ 40 टूरिस्ट स्पॉट को आइडेंटिफाई किया गया है, जिससे अयोध्या का टूरिज्म बढ़
हम्म।
बहुत हाँ फोर्टी टू।
सके। इसके अलावा स्पिरिचुअल टूरिज्म को बढ़ाने के लिए भारत सरकार ने प्रसाद स्कीम 2015 में लॉन्च की थी।
हाँ।
इस स्कीम के तहत भारत सरकार 25 स्टेट की 41 रिलीजियस साइट को डेवलप कर रही है। इसके अलावा भारत सरकार बुद्धिस्ट टूरिज्म को बूस्ट देने के लिए कई इनिशिएटिव ले रही है, जैसे कि भारत सरकार बुद्धा सर्किट बना रही है, जिसमें वो बुद्धा के सभी साइट को आपस में कनेक्ट करेगी, ताकि आसियान कंट्रीज, जापान, कोरिया से ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन टूरिस्ट भारत में आ सके।
हम्म। हाँ। हम्म।
हाँ वो उनमें भी बुद्धिस्ट है ना।
टेम्पल टूरिज्म के अलावा फ्यूचर में मेडिकल टूरिज्म भी भारत के टूरिज्म इंडस्ट्री की ग्रोथ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। मेडिकल टूरिज्म भारत का एक ग्रोइंग सेक्टर है। भारत में मेडिकल ट्रीटमेंट वेस्टर्न कंट्रीज के मुकाबले काफी सस्ता होता है, जिसके चलते
और बहुत सारे कंट्रीज से लोग इंडिया में आते भी इसलिए हैं, मतलब हाँ ट्रीटमेंट वगैरह कराने के लिए, क्योंकि जो सर्जरीज और जो चीज़ें बाकी कंट्रीज के अंदर महंगी होती हैं वो इंडिया में सस्ती हो रही होती हैं।
इंडिया में ट्रीटमेंट करवाने के लिए। हाँ मैं नहीं होती। हाँ और वहाँ। हम्म।
विदेशों से बहुत से लोग भारत में ट्रीटमेंट करवाने आते हैं।
हम्म।
हर साल भारत में दो million patient different different region से इलाज करवाने के लिए आते हैं और इससे भारत
हाँ,
यार वाह।
का फॉरेन रिजर्व को भी चार बिलियन डॉलर का फायदा होता है। मेडिकल टूरिज्म का मार्केट साइज 7.4 बिलियन डॉलर का है, पर जिस तरीके से भारत में high quality health care service बढ़ रही है और साथ में गवर्नमेंट का सपोर्ट भी बढ़ रहा है, फ्यूचर में भारत का मेडिकल टूरिज्म भी तेजी से ग्रो करने वाला है।
हम्म।
2023 से 2029 के दौरान मेडिकल टूरिज्म एवरेज 19.2% से ग्रो करने वाला है और 2029 तक इंडिया का मेडिकल टूरिज्म की मार्केट साइज 25 बिलियन डॉलर के अराउंड हो
ये
हम्म।
जाएगी और इंडिया मेडिकल टूरिज्म का लार्जेस्ट डेस्टिनेशन बन जाएगा। देखो, अगर भारत को अपनी टूरिज्म इंडस्ट्री को बढ़ाना है तो उसके लिए भारत को अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रांग बनाना होगा, जिससे टूरिस्ट को एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाने में आसानी हो सके।
इसके अलावा मॉन्यूमेंट्स और ग्लोबल हेरिटेज साइट पे साफ सफाई रखनी होगी, जिससे इंटरनेशनल टूरिस्ट के सामने इंडिया की इमेज अच्छी जाएगी।
हाँ। हम्म।
इसके अलावा Tourism Sector को बूस्ट करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने इनक्रेडिबल इंडिया और अतिथि देवो भवा जैसी इनिशिएटिव पे भी फोकस कर रही है।
हाँ अच्छी जाए।
इसके अलावा इंडियन गवर्नमेंट ने 2014 में ई वीजा फैसिलिटी भी लॉन्च की थी। इंडिया ने 180 देशों को ये सर्विस दी है कि अगर कोई भारत आना चाहता है तो वो वीजा के लिए ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकता है। ई
हम्म।
हाँ ई वीज़ा बहुत अच्छा प्रोसेस है।
वीजा के चलते इंडिया में टूरिज्म भी इंक्रीज हुआ है। इसके अलावा भारत सरकार टूरिज्म इंडस्ट्री को बूस्ट देने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर पे 20 लाख करोड़ रुपए भी खर्च कर रही है। फ्यूचर की बात करें तो जिस स्पीड से भारत डेवलप हो रहा है, भारत का इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रांग हो रहा है, भारत में लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है, इससे अनुमान लगाया जा रहा है कि 2028 तक Tourism Sector का कंट्रीब्यूशन भारत की जीडीपी में 500 बिलियन डॉलर से ज्यादा का हो जाएगा और 53 मिलियन जॉब्स क्रिएट होंगी और 2030 तक भारत टूरिज्म से 56 बिलियन डॉलर का फॉरेन रिजर्व अर्न करेगा और फॉरेन टूरिस्ट का नंबर 30.5 मिलियन को क्रॉस कर जाएगा।
हम्म। वाह।
देखो, अगर भारत को 10 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बनना है तो उसके लिए Tourism Sector का बहुत बड़ा योगदान होने वाला है, क्योंकि Tourism Sector एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, फॉरेन रिजर्व को बढ़ाता है।
नाइस। मतलब अच्छी अचीवमेंट होने वाली है।
इसके अलावा भारत में लोग सिर्फ घूमने के लिए नहीं आते हैं, हेल्थ के लिए भी आते हैं, तो उससे
हाँ।
हाँ,
मेडिकल टूरिज्म भी बढ़ता है, जिससे ओवरऑल indian economy को ही फायदा पहुंचता है।
शॉपिंग वगैरह भी तो करते होंगे ना उससे भी।
तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए।
हम्म। तो यार वीडियो तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और अ, देखो अम, मतलब बहुत सारे अ, पाकिस्तानी तो नहीं गए, चंद पाकिस्तानी गए हैं जिन्होंने वहाँ पर जाकर व्लॉगिंग वगैरह की है।
हाँ। हम्म। हाँ,
इसके अलावा बाकी हम लोग वैसे भी वहाँ के व्लॉगर्स को देखते रहते हैं, वो भी जिन जगहों को एक्सप्लोर करते हैं वो भी बहुत मज़े की होती हैं। इंडिया के पास तकरीबन सारी ही चीज़ें हैं, टेम्पल्स वगैरह से रिलेटेड, मतलब अगर हिंदू कल्चर से रिलेटेड बात की जाए वो सारी चीज़ें हैं, मुस्लिम कल्चर से रिलेटेड, फिर मुग़ल बादशाहों की जो अ, बाकियात पड़ी हुई हैं वो भी आप लोगों के पास हैं, और पहाड़ हैं, म, समुंदर है, दरिया है, खूबसूरत हाँ के लिए चीज़ होनी चाहिए।
बहुत मजे सारे ही चीजें हैं। हाँ, मुस्लिम। हाँ, और लाइक सब कुछ है जो एक एक्सप्लोर करने के लिए। हाँ।
तो इंडिया का वैसे भी टूरिज़्म पहले से ही बहुत अच्छा चल रहा था, वो तो बीच में कोविड के टाइम पे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी, बट आने वाले टाइम में जो स्ट्रेटजीज़ इस गवर्नमेंट की है ना, मोदी गवर्नमेंट की, इन्होंने बहुत अच्छी स्ट्रेटजीज़ है इनकी, मेक इंडिया करके जो है उसके अंदर प्रोग्राम के अंदर ये चीज़ें ऐड की हुई हैं।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
बहरहाल मज़ा आया। आप लोगों का इस वीडियो से रिलेटेड क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा। हम लोग मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
अल्लाह हाफिज।